हेलो गाइस वेलकम बैक टू आज चैनल और स्वागत है आपका हमारे चैनल में एक और नई वीडियो में आज हम लोग आपके लिए बहुती जवरदर सीज लेके आए हैं इंडिया का जो बेस्ट स्नैक है जो हर एक आदमी को पसंद आता है तो आज हम रिव्यू करने वाले है यह देखिए मूमो किंग का यह जो है पनीर मूमोस और आपको अगर रेट की हम इसकी इंफोर्मिशन दे तो आप देख सकते हैं पैक पे यह 200 रुपीज का है और इसमें 12 पीसिज हैं हाला कि जहां से हमने यह लिया था जनकपूरी वेस्ट डेली चोटी सबजी मंडी से वह यह जादा बढ़िया बनते हैं यह फिर जो है फ्राइड वाले तो आईए फ्रेंड्स चलते हैं इसको स्टीम और फ्राइड दोनों करते हैं और देखते हैं कैसे बनते हैं तो यह देखिए गाई इस पैकेट के जो बैक साइड पे भी आप हीटिंग इंस्ट्रक्शन देख कि रचे हैं इसमें भी लिख ँवई है यह तो आप इसे माईक्रो वेव करकर के स्टीम कर सकते हैं और यह फिर इसे पैन फ्राइड कर सकते हैं तो जैसा हमने बोला इसको हम माईक्रोव wrong मेभी बनाएं इंगे और आदे जो शिक्स पीसες हैं उसे खाते हैं तो आई यह फ्रे प्रेट के अंदर ही मिलती है तो आपको अलग से प्रिपेर करने की ज़ुरत नहीं है अगर मैं बोलूँ तो बहुत डीसेंट साइज है बहुत कोई बड़ा साइज नहीं है तो आइए फ्रेंड्स इसको फ्राइ करते हैं और माइक्रोवेव भी करते हैं और बताते हैं आपको कैसा बनता है फिर यह तो लीजे फ्रेंट्स ये हमने जो 6 पीस है ये हम माइक्रोवेव में बना रहे हैं और आई है जो बाकी 6 पीस है उनको फ्राइ करते हैं चलिए तो लीजे फ्रेंट्स ये हमने डाल दिया है हमारी कड़ाई में तो देखिए फ्रेंट्स ये हमारे हो गए है गुल्डन ब्राउन और अच्छे लग रहे हैं और अब इसको हम निकालने वाले हैं और आईए आपको टेस्ट करके बनाते हैं और स्टीम वाले भी तियार हो गए हैं तो दोनों आपको टेस्ट करके दिखाते हैं आईए फ्रेंट्स तो देखिए गाईज ये हैं हमारे फ्राइड मोमो और ये हैं स्टीम मोमो दोनों ही रेडी हो चुके हैं तो पहले हम आपको स्टीम मोमोस टेस्ट करके दिखाने वाले है देखिए कैसे बनाई है अगर हम इसको माइक्रोवेव में बना रहे हैं तो इसमें से एक आदा पीस ब्रेक हो गया इसका आउटर लेयर तो आप तेमप्रेचर का जरूर दियान दीजेगा जब आप इसको माइ स्टीर इसकी बात करूँ अगर फ्रेंड्स पनीर मॉमो उस मार्केट में भी भाट क्वात खाए है और वेस्ट इली में मॉमो की इतनी वराइटी है शायद आपको डेली वें और कहीं ना मिले तो अगर मैं पनीर की इसकी क्वालिटी की बात करूँ तो बहुत ही टेंडर प बात करूं तो I would give it maybe 9.5 or 10 out of 10 बहुत ही सॉफ्ट मुमो बना है और बहुत ही अच्छा यह स्टीम वाला और क्वालिटी भी अच्छी है साइस भी डीसेंट है तो आप जरूर खाईए मैं जरूर रिकमेंड करूंगा यह मुमो किंग का पनीर मुमो स्टीम वाले आईए जो देखते हैं कैसे बनाएं तो इसकी जो फिलिंग का देस्ट है वो दोनों में ही और मुस्ट इंटिकल आ रहा है कोई ज्यादा अंतर नहीं आ रहा है तो जो लोग फ्राइट खाने में ज्यादा उनको पसंद आता है तो I would recommend वो फ्राइट खाएं यह स्टीम अगर मेरी प्रेफरेंस पूछे तो I would go for steam विकाज इसमें जो इसके टेस्ट है नैच्रल टेस्ट जो है वह ज्यादा एंडरिच होके आ रहे है इसमें जो है थोड़ा फ्राइट होने की वज़े से वह अल्टर हो गया है बट फ्राइट मॉमोस भी टेस्ट बहुत अच्छा क्वांटिटी है इसकी बहुत अच्छी क्वालिटी है मुमोस किंग की और मैं डेफिनेटली डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा यह आप लोग भी मंगाईए ऑनलाइन भी है बहुत सारे पोर्टल्स पे आपको मिल जाएगा मुमो किंग की शायद वेबसाइट भी है उस प में ऑधी है बहुत अब्लाइट implies